प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रूस के Moscow की यात्रा की। पाँच वर्षों में ये उनकी पहली रूस यात्रा थी। PM Modi रूस के राष्ट्रपति vladimir putin से औपचारिक मुलाकात करने पहुंचे। ये 8 से 9 जुलाई 2024 तक दो दिवसीय यात्रा थी। PM Modi 8 जुलाई को Moscow पहुंचे और रूस के उप प्रधानमंत्री डेनिस मंतुरोव ने उनका स्वागत किया। इसके बाद उन्होंने रूस में रह रहे भारतीय समुदाय से बातचीत की, रूसी सैनिकों से मुलाकात की और ROSATOM परमाणु संयंत्र का दौरा किया। बाद में PM Modi ने आधिकारिक मुलाकात से एक दिन पहले रूसी राष्ट्रपति vladimir putin से अनौपचारिक मुलाकात की। गोल्फ कोर्स में टहलते हुए, बातचीत करते और चाय पीते हुए उनकी तस्वीरें social media पर वायरल हो गई। 9 जुलाई 2024 को PM Modi ने एक प्रतिबंधित प्रवेश बैठक में राष्ट्रपति पुतिन से औपचारिक रूप से मुलाकात की। चर्चा के बाद उन्होंने दोनों देशों के बीच व्यापार आदि से जुड़े नौ एमओयू पर हस्ताक्षर किए। अब मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण समझौता ज्ञापन के बारे में बताऊंगा जिन पर हस्ताक्षर किए गए। जलवायु संकट और जलवायु परिवर्तन। भारत और रूस ने जलवायु संकट और जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए संयुक्त टीमें गठित करने का वादा किया है। वे देशों के बीच व्यापार से कम कार्बन उत्सर्जन भी सुनिश्चित करेंगे और अन्य विकल्प तलाशेंगे। जिस पहले एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए ये इस बारे में था। दोनों देशों के विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से भारत और रूस के शीर्ष व्यवसायों के बीच बिजनेस टू बिजनेस बैठकें, प्रचार कार्यक्रम आयोजित करना आदि किया जाएगा। भारत और रूस ने उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव में सामूहिक रूप से सहयोग करने और अनुसंधान करने का वादा करते हुए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए।
भारत और रूस के बीच मजबूत व्यापारिक संबंध है, हालांकि कुछ नीतियों के कारण उन्हें कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इस प्रकार भारत और रूस ने सुचारू और बाधा मुक्त व्यापार के लिए नीतियां बनाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। परमाणु ऊर्जा सहयोग पर तमिलनाडु के कुडनकुलम में भारत का अपना परमाणु ऊर्जा संयंत्र है। इस परमाणु ऊर्जा संयंत्र का सामूहिक रूप से विस्तार, समर्थन करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। PM Modi ने एक अहम घोषणा की कि रूस के कजान और येकातेरिनबर्ग शहरों में दो अन्य भारतीय दूतावास खोले जाएंगे। Moscow में पहले से ही भारतीय दूतावास है, लेकिन पर्यटन और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए दो और दूतावास खोले जाएंगे। बहुत खूब। साइन किए गए नौ एमओयू में से ये अहम एमओयू थे। औपचारिक बैठक के बाद राष्ट्रपति पुतिन ने PM Modi को सम्मानित किया और उन्हें रूस के इस सर्वोच्च और प्रतिष्ठित नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया। लेकिन PM Modi को रूस के नागरिक पुरस्कार से क्यों सम्मानित किया गया? ये भारत और रूस के बीच साझेदारी और दोस्ती को बढ़ावा देने के लिए PM Modi के उत्कृष्ट प्रयासों को मान्यता देना था। PM Modi और राष्ट्रपति पुतिन ने उन भारतीयों के बारे में भी चर्चा की जो पर्यटन के रूप में या नौकरी की तलाश में रूस गए थे। उन्हें रूसी सेना में शामिल होने के लिए मूर्ख बनाया गया था। आपको इस बारे में याद है? ISH News ने एक वीडियो जारी किया था जहां भारतीय रूस यूक्रेन युद्ध के चलते भारत लौटने की गुहार लगाते नजर आए थे। देखने के लिए लिंक पर क्लिक करें। PM Modi ने राष्ट्रपति पुतिन से इस बारे में बात की क्योंकि युद्ध में एक से दो भारतीयों की जान चली गई है। उन्होंने कहा कि लगभग सौ भारतीयों को रूस की सेना में शामिल होने के लिए गुमराह किया गया था और राष्ट्रपति पुतिन से उन्हें भारत वापस लाने का अनुरोध किया। राष्ट्रपति पुतिन भारतीयों को तुरंत वापस भेजने पर सहमत हो गए। ये एक अच्छी खबर है और भारत को राहत मिली है। राष्ट्रपति पुतिन और PM Modi ने चीन, पाकिस्तान आदि वैश्विक मुद्दों पर एक दूसरे का समर्थन करने का वादा किया।
9 जुलाई को राष्ट्रपति पुतिन से मुलाकात के बाद PM Modi उसी दिन ऑस्ट्रिया के वियना के लिए रवाना हो गए।